नमस्कार दोस्तों, Digital Charcha पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं YouTube पे अपना अकाउंट कैसे बनाया जाता है। दोस्तों, YouTube पे अकाउंट बनाने के लिए आपको गूगल पर अकाउंट बनाना होगा। गूगल का अकाउंट गूगल की बाकी सारी सर्विसेज जैसे कि YouTube, Google Drive, Google Maps इत्यादि के लिए काम करता है। तो गूगल का एक ही हम मुख्य अकाउंट बनाते हैं, उसके थ्रू हम बाकी सारे सर्विसेज को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, गूगल पे अकाउंट बनाने के लिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, राइट साइड में आपको एक साइन इन का ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ पे क्लिक करना होगा। वहाँ क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, नीचे क्रिएट अकाउंट का एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। तो आप देख रहे हैं क्रिएट योर गूगल अकाउंट के पेज पर हम आ गए हैं। दोस्तों, इस पेज पे आने के बाद में गूगल हमारे से फॉर्म भरवाएगा, जिस फॉर्म में कुछ इन्फॉर्मेशन वो हमसे चाहता है, जैसे कि जो अकाउंट बना रहा है उसका नाम क्या है, वो अपना प्रेफर्ड ईमेल एड्रेस कैसा रखना चाहता है, पासवर्ड, और पासवर्ड वापस हमें कंफर्म करना होता है that we are remembering that password. उसके बाद में वो हमारे से हमारा डेट ऑफ बर्थ लेगा, हमारा जेंडर पूछेगा, हमारा मोबाइल नंबर और करंट ईमेल एड्रेस पूछेगा अगर हमारे पास है तो। तो दोस्तों, यहाँ पे हम इंफॉर्मेशन फिल करेंगे, testing how to create, choose your user name, मतलब हम at the rate Gmail dot com से पहले हमारा ईमेल क्या रखना चाहते हैं वो गूगल हमसे पूछ रहा है, हम वो रखेंगे टेस्टिंग how to create. दोस्तों, अगर ये ईमेल एड्रेस अवेलेबल नहीं होता तो गूगल यहाँ पे एक रेड कलर का एरर शो कर देता, जैसे कि यहाँ नीचे कर रहा है, बट गूगल ने नहीं करा, इसका मतलब ये है कि ये ईमेल एड्रेस अवेलेबल है। अब हम एक पासवर्ड रखेंगे हमारे अकाउंट के लिए जो हमें याद रह सके। दोस्तों, पासवर्ड में आपको अल्फ़ा न्यूमेरिक और स्पेशल कैरेक्टर तीनों रखने चाहिए, इससे कि पासवर्ड आपका कॉम्प्लेक्स हो और कोई तीसरा व्यक्ति उसका इस्तेमाल ना कर सके। तो हम भी एक पासवर्ड रखेंगे, कॉम्प्लेक्स है यहाँ पे, उसी पासवर्ड को हमें यहाँ रिपीट करना है। इसके बाद दोस्तों हम अपना डेट ऑफ बर्थ देंगे। यहाँ हम डमी अकाउंट है इसलिए डमी डेट ऑफ बर्थ दे रहे हैं। दोस्तों, अगर आप 18 वर्ष से कम उम्र के हैं तो गूगल अपनी कई सर्विसेज में आपको रिस्ट्रिक्ट करता है, तो यहाँ पे जो भी आपकी एक्चुअल एज है वो आपको देनी होगी। उसका रीज़न ये है ताकि गूगल आपको सही कंटेंट और सही चीज़ें दिखा सके आपके एज के अकॉर्डिंग। अब यहाँ हम अपना मोबाइल नंबर देंगे दोस्तों, जैसा कि मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे है। करंट ईमेल एड्रेस, दोस्तों, अब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप है, इस पे हम क्लिक करेंगे तो गूगल अपनी privacy and terms and condition से हमें एग्री करवाएगा। यहाँ हम एग्री करेंगे। अब गूगल हमें बोल रहा है कि आप टेक्स्ट या वॉइस कॉल के थ्रू अपने अकाउंट को वेरीफाई करा सकते हैं। तो हमारे रजिस्टर्ड हमने जो मोबाइल नंबर उन्होंने दिया है उस पर वो एक एसएमएस भेजेंगे हमें और हमारे पास एक ओटीपी रिसीव होगा जो कि हमें यहाँ पे इंसर्ट करके वेरीफाई करना होगा। दोस्तों, मेरे पास गूगल की तरफ से मेरा ओटीपी आ चुका है, वो मैं यहाँ पे फिल करूँगा। ये फिल करने के बाद मैं कंटिन्यू क्लिक करूँगा और जैसा कि आप देख रहे हैं ऊपर पेज लोड हो रहा है और मैं अपने अकाउंट पे मैं अपना अकाउंट क्रिएट कर चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैं अपने अकाउंट से लॉग्ड इन हूँ और अब मैं गूगल की services as a account user use कर सकता हूँ। अब मैं यहीं से YouTube पे जाऊँगा क्लिक करके। दोस्तों, मैं अपने YouTube चैनल पर आ चुका हूँ, मैं अपने YouTube Account पर आ चुका हूँ। अब यहाँ से जो भी वीडियो मुझे देखना है वो मैं यहाँ से देख सकता हूँ साइन इन करके। तो आइए हम साइन इन करते हैं अपने अकाउंट पे। You are now registered with YouTube. This is a completion and successful message from Google. दोस्तों, हम YouTube के लिए अकाउंट क्रिएट कर चुके हैं। वीडियो के बाद सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मेरे चैनल Digital Charcha को। दोस्तों, ये है मेरा चैनल Digital Charcha और यहाँ पे ऐसे रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करिएगा। Digital Charcha में आपका बहुत बहुत धन्यवाद।